नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो आज हम पढ़ेंगे अपने राजनीतिक विज्ञान के पहले अध्याय का दूसरा चरण। पिछली बार आपने श्रीलंका की केस स्टडी से समझ लिया होगा कि किसी भी लोकतांत्रिक देश में सत्ता की साझेदारी क्यों ज़रूरी है और यदि वे ऐसा न करें तो उसके अनेकों दुष्परिणाम हो सकते हैं। न केवल उस देश पर, बल्कि बहुत बार दूसरे देशों पर भी उसका गहरा प्रभाव पड़ सकता है। तो आज हम एक और केस स्टडी पढ़ेंगे, एक ऐसे लोकतांत्रिक देश की जिसने सत्ता की साझेदारी को अपनाकर अपने देश में शांति और स्थिरता स्थापित की थी। आज हम पढ़ेंगे यूरोप के एक छोटे से लोकतांत्रिक देश बेल्जियम के बारे में। बेल्जियम आबादी और क्षेत्रफल में हरियाणा राज्य से भी कम है, परंतु इसके समाज की जातीय बनावट सरल नहीं है। तो आए पहले मैं आपको जातीय का अर्थ समझा देती हूँ। जातीय को अंग्रेजी में एथनिक कहते हैं। किसी भी जातीय समूह के सभी सदस्य मानते हैं कि उनकी उत्पत्ति समान पूर्वजों से हुई है और इसी कारण उनकी शारीरिक बनावट और संस्कृति एक जैसी है। यहाँ पर आप ध्यान दें कि यह ज़रूरी नहीं है कि ऐसे समूह के सदस्य किसी एक धर्म के मानने वाले हों या उनकी राष्ट्रीयता एक हो। जैसे आपने पढ़ा कि तमिल्स, हिंदू और मुस्लिम्स दोनों हैं और कुछ भारतीय और कुछ श्रीलंकाई हैं। उसी प्रकार बेल्जियम में दो भाषाई समूह प्रमुख हैं, फ्रेंच और डच। तो आइए हम फ्रेंच और डच के संबंधों का इतिहास जानते हैं। सन 1830 में बेल्जियम की स्वतंत्रता के बाद फ्रांसीसी और डच के वक्ताओं के बीच विरोध बढ़ गया, क्योंकि तब दक्षिणी नीदरलैंड के निवासियों ने नीदरलैंड के उत्तरी प्रांतों के नए न्यायिक के खिलाफ विद्रोह किया। अंततः बेल्जियम का राज्य दोनों फ्रांसीसी भाषी और डच भाषी लोगों के प्रांतों से बना। फ्रांस और नीदरलैंड के बीच में एक बफर राज्य के रूप में बेल्जियम ने स्वतंत्रता प्राप्त की। फ्रेंच एकमात्र आधिकारिक भाषा बन गई। डच वक्ताओं ने 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में समान अधिकारों की मांग की, लेकिन इन्हें केवल 20वीं शताब्दी में धीरे-धीरे पेश किया गया। जबकि डाक टिकटों अठारह में द्विभाषी बन गया, यह उन्नीस सौ सड़सठ तक नहीं था कि संविधान के एक आधिकारिक डच संस्करण को स्वीकार कर लिया गया हो। आज़ादी के बाद से सामाजिक आर्थिक असंतुलन ने दोनों समुदायों के बीच असंतोष को शह दी है।
1960 के दशक के बाद से देश के भाषाई विभाजन के आधार पर अलग क्षेत्रों का निर्माण किया गया है, जिसे हम वेलोनिया और फ्लेमिश के नाम से जानते हैं। बच्चों, आप अपनी स्क्रीन पर बेल्जियम का नक्शा देख सकते हैं, जहां पीले रंग का छायांकित क्षेत्र फ्लेमिश क्षेत्र दिखा रहा है, जहां पर उनसठ प्रतिशत लोग डच भाषा बोलते हैं। शेष 40 प्रतिशत लोग वेलोनिया क्षेत्र में रहते हैं और फ्रेंच बोलते हैं और बाकी बचे हुए लोग एक फीसदी लोग जर्मन भाषा बोलते हैं। इसी मैप पर आप संतरी रंग का छायांकित क्षेत्र देख सकते हैं। यह बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स है। और अब आप ज़रा ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि ब्रुसेल्स में परिस्थिति बिल्कुल विपरीत है। ब्रुसेल्स में फ्रेंच समुदाय बहुसंख्या में है, यानी 80 प्रतिशत है, और डच केवल 20 प्रतिशत है। 1950 और 60 के दशक में फ्रेंच और डच बोलने वाले समूहों के बीच तनाव बढ़ने लगा। इसके पीछे ऐतिहासिक कारण क्या है वो मैं आपको बता चुकी हूँ। फ्रेंच, जो कि पूरे देश में अल्पसंख्या में थे, तुलनात्मक रूप में ज़्यादा समृद्ध और ताकतवर रहे हैं। बहुत बाद में जाकर आर्थिक विकास और शिक्षा का लाभ पाने वाले डच भाषी लोगों को इस स्थिति से नाराज़गी थी। अब मैं आपको एक निमोनिक तकनीक सिखाना चाहूँगी, जिससे आपको डच और फ्रेंच की जनसंख्या की संरचना समझ आ जाएगी। बच्चे ज़्यादातर कंफ्यूज हो जाते हैं बेल्जियम और ब्रुसेल्स की जातीय संरचना को याद करने के लिए। अब देखिए अपनी स्क्रीन पर बेल्जियम शब्द के पहले दो लेटर्स अंग्रेजी भाषा में बी एंड ई, यहाँ पर डच अधिक संख्या में है और डच का फर्स्ट लेटर है डी। अब जब हम तीनों लेटर्स को ज्वाइन करेंगे तो एक मीनिंगफुल वर्ड बेड बन जाएगा। और अगर आपको यह टर्म बेड ध्यान रहेगी तो यह भी ध्यान रहेगा उसी से कि दूसरी कम्युनिटी फ्रेंच बेल्जियम में अल्पसंख्या में है और साथ ही आपको पता है कि ब्रुसेल्स में स्थिति बिल्कुल विपरीत है। तो अब आप तुलना कर सकते हैं बेल्जियम और श्रीलंका की परिस्थितियों की। दोनों देश लोकतांत्रिक हैं, दोनों के जातीय समुदायों में तनाव, लेकिन अंतर क्या है दोनों की सरकारों के रवैये को लेकर। जहां एक और श्रीलंका ने बहुसंख्यकवाद अपनाया और सत्ता की साझेदारी को नहीं अपनाया तो उसके अनेकों दुष्परिणाम हुए। वहीं दूसरी ओर बेल्जियम ने एक अनोखा मॉडल तैयार किया सत्ता की साझेदारी का। उन्होंने ऐसा करने के लिए अपने संविधान में चार बार संशोधन किया। 1970 और उन्नीस के बीच उन्होंने क्षेत्रीय अंतरों और सांस्कृतिक विविधता को स्वीकार किया। उनका ऐसा करने के पीछे यह उद्देश्य था कि किसी भी नागरिक को बेगानापन का एहसास ना हो और सभी मिलजुल कर रह सकें। और यह एक बहुत ही कल्पनाशील व्यवस्था है। आप बच्चों इस माइंड मैप में देख सकते हैं इस मॉडल की मुख्य विशेषताएँ। सबसे पहली विशेषता यह थी कि डच और फ्रेंच भाषी मंत्रियों की संख्या दोनों ही सरकारों, यानी कि केंद्र और राज्य सरकार में समान रहेगी। कुछ विशेष कानून तभी बनेंगे जब दोनों भाषाई समूह के सांसदों को बहुमत उसके पक्ष में होगा। इस प्रकार किसी एक समुदाय के लोग एक तरफा फैसला नहीं कर पाएँगे। केंद्र सरकार की अनेक शक्तियाँ देश के दो इलाकों की क्षेत्रीय सरकारों को सुपुर्द कर दी गई, यानी राज्य सरकारें केंद्रीय सरकार के अधीन नहीं हैं। ब्रुसेल्स में अलग सरकार है और इसमें दोनों समुदायों का समान प्रतिनिधित्व के इस प्रस्ताव को स्वीकार किया, क्योंकि डच भाषी लोगों ने केंद्रीय सरकार में बराबरी का प्रतिनिधित्व स्वीकार किया था। केंद्रीय और राज्य सरकारों के अलावा एक तीसरे स्तर की सरकार भी काम करती है, यानी कि सामुदायिक सरकार। इस सरकार का चुनाव एक ही भाषा बोलने वाले लोग करते हैं। डच, फ्रेंच और जर्मन बोलने वाले समुदायों के लोग चाहे वो जहाँ भी रहते हों, इस सामुदायिक सरकार को चुनते हैं। इस सरकार को संस्कृति, शिक्षा और भाषा जैसे मसलों पर फैसले लेने का अधिकार है। इसको थोड़ा विस्तार से समझो। यदि कोई फ्रेंच बोलने वाला नागरिक है तो वो अपने फ्रेंच उम्मीदवारों से अपनी सरकार चुनेगा और इसी प्रकार से डच और जर्मन बोलने वाले अपनी अपनी सरकार अपने अपने समुदायों से चुनेंगे। तो इस तरह से एक बेल्जियम के नागरिक की देखभाल के लिए और उसकी समस्याओं का समाधान निकालने के लिए तीन तीन सरकारें हैं जो पूरे देश के विकास के लिए काम करती हैं। एक सरकार वह जो पूरे देश के विकास के लिए काम करती है और जब वो ऐसा करती है तो उसमें हर एक नागरिक का विकास भी हो जाएगा, क्योंकि पूरे देश में वह नागरिक भी रहता है। दूसरी सरकार अपने अपने राज्य के विकास के लिए काम करती है और तीसरी जो प्रत्येक भाषाई समूहों का ध्यान रखती है। और इस तरह से वहाँ के नागरिकों को यह तसल्ली है कि हमारे विकास के लिए एक नहीं बल्कि तीन तीन सरकारें हैं। तो आपने देखा कि सत्ता की साझेदारी करने से किस प्रकार बेल्जियम सरकार ने अपने देश की इतनी बड़ी समस्या का समाधान निकाला।
बेल्जियम में पावर शेयरिंग व्यवस्था ने दो प्रमुख समुदाय, फ्रेंच बोलने और डच बोलने के बीच नागरिक संघर्ष से बचने में मदद की और भाषाई आधार पर देश विभाजन का एक संभावित विभाजन टल गया। बेल्जियम मॉडल ने तीसरी तरह की सरकार, यानी सामुदायिक सरकार की एक नई अवधारणा पेश की। यह सरकार एक भाषा समुदाय से संबंधित लोगों द्वारा चुनी जाती है। ब्रसेल्स को यूरोपीय संघ के लिए मुख्यालय के रूप में चुना गया था, क्योंकि वह बिना किसी संघर्ष के विविध जातीय आबादी के प्रबंधन में एक रोल मॉडल बन गया था। यूरोपीय संघ ने एक बड़े पैमाने पर यूरोप के विभिन्न देशों को अपनी समस्याओं का समाधान निकालने के लिए एकत्रित किया। तो यह स्वाभाविक है कि ऐसे देश को उसका मुख्यालय बनाएँ जिसने अपनी जातीय समुदायों में शांति स्थापित करने के लिए एक बेहतरीन सत्ता की साझेदारी का मॉडल पेश करके सफलता हासिल की। हमें बेल्जियम और श्रीलंका की कहानियों से यह सीख मिलती है कि ऐसे समाज में शांति और स्थिरता लाने का सबसे अच्छा तरीका सत्ता की साझेदारी है, जहाँ जातीय, भाषाई विविधता की विशेषता हो, विभिन्न समूहों के बीच शक्ति साझा करना हो, उन्हें निर्णय लेने की प्रक्रिया में शामिल करना हो। इस तरह की शक्ति साझा करने की व्यवस्था समाज में संघर्ष की संभावनाओं को कम कर देगी। हम यह भी सीखते हैं कि शक्ति साझाकरण लोकतंत्र की भावना है, क्योंकि यह लोकतंत्र को अच्छी तरह स्थापित करने में मदद करती है। सत्ता के बंटवारे से अल्पसंख्यकों को प्रतिनिधित्व और राजनीतिक आवाज़ भी मिलती है और बहुसंख्यक समुदाय के वर्चस्व और प्रभुत्व स्थापित करने के लिए प्रमुखतावाद नीति को लागू करने से रोका जाता है, जैसे श्रीलंका के मामले में जहां तमिल अल्पसंख्यकों का हित पूरी तरह से अस्वीकृत था, जिसके परिणाम स्वरूप श्रीलंका में गृह युद्ध में हजारों लोग मारे गए थे। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हम जानते हैं कि विभिन्न हितों को समायोजित करके समाज में न्याय, निष्पक्षता, समानता को निश्चित सुनिश्चित किया जाता है। सत्ता के बंटवारे के क्षैतिज रूप को समझने से पहले आइए समझें कि अविभाजित राजनीतिक सत्ता के विरोध में सत्ता के बंटवारे का विचार उभरा है। लंबे समय तक यह माना जाता था कि सरकार की सारी शक्ति एक ही स्थान पर स्थित व्यक्तियों के एक व्यक्ति या समूह के में निवास करनी चाहिए। यह महसूस किया गया कि यदि निर्णय लेने की शक्ति तितर-बितर हो जाती है तो निर्णय लेना और उन्हें लागू करना संभव नहीं होगा। लेकिन ये सभी धारणाएँ डेमोक्रेसी के उद्भव के साथ बदल गई हैं। लोकतंत्र का एक मूल सिद्धांत यह है कि लोग सभी राजनीतिक शक्ति का स्रोत हैं।
लोकतंत्र में लोग स्वशासन की संस्थाओं के माध्यम से स्वयं पर शासन करते हैं। एक अच्छी लोकतांत्रिक सरकार में हमारे समाज में मौजूद विविध समूहों और विचारों को उचित सम्मान दिया जाता है। जन नीतियों को आकार देने में हर किसी की आवाज़ होनी चाहिए। इसलिए यह इस प्रकार है कि हमारी लोकतांत्रिक राजनीतिक शक्ति में यथासंभव अधिक से अधिक नागरिकों के बीच वितरित किया जाना चाहिए। अब हम पढ़ेंगे सत्ता के साझेदारी के विभिन्न रूप। बच्चों, आप अपनी स्क्रीन पर एक लाइन देख सकते हैं। यह लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन है, जिसको हम हिंदी में क्षैतिज भी बोलते हैं। आप देख सकते हैं कि इस पर जो भी पॉइंट्स हैं उनकी स्थिति बराबर है। उसी प्रकार जब हम इस मॉडल को सत्ता की साझेदारी के रूप में देखते हैं तो उसका यह अर्थ है कि यदि ऐसे काम को बांटा जाए तो कोई भी व्यक्ति दूसरे से ओहदे में बड़ा या छोटा नहीं कहलाएगा। कोई किसी को आदेश या निर्देश नहीं देगा और सभी एक दूसरे पर नज़र रखेंगे। उदाहरण के लिए मैं आपको आप ही के जीवन से समझाती हूँ। कल्पना कीजिए कि मैंने आपको सामाजिक विज्ञान के किसी विषय पर प्रोजेक्ट बनाने के लिए ग्रुप में बांट दिया है और आप सभी का काम इस प्रकार बांटा है कि पहले स्टूडेंट को इंट्रोडक्शन की तैयारी के लिए कहा है, दूसरे को इंफॉर्मेशन पर रिसर्च करने के लिए कहा है और तीसरा जो है वो सर्वे के फॉर्म्स फिल करवाएगा, चौथा उसको सुंदरता से किस प्रकार प्रोजेक्ट फाइल में संगठित करना है वह करेगा और पांचवा उसका मूल्यांकन करेगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि कौन बच्चा दूसरे बच्चे पर अपनी शर्तें तय करेगा, कोई भी नहीं, क्योंकि कोई भी छात्र दूसरे छात्र को किसी भी तरह से इंस्ट्रक्शन नहीं दे सकता, लेकिन सभी एक दूसरे पर अंकुश रखने की कोशिश ज़रूर कर सकते हैं, सभी एक बराबर हैं। तो हम स्कूल से एक और उदाहरण ले सकते हैं। कक्षा बारहवीं के छात्रों के लिए विदाई समारोह का आयोजन किया जाना है और ऐसा करने के लिए कक्षा बारहवीं के शिक्षकों को कार्यक्रम के पूरे प्लानिंग की देखभाल के लिए विभिन्न समूहों में बांटा गया है। कक्षा बारहवीं की विदाई की प्लानिंग में शामिल सभी शिक्षक केवल कक्षा बारहवीं ही पढ़ा रहे हैं। इसका मतलब है कि ये सभी शिक्षक एक ही स्थिति में हैं। जहाँ तक उनके रैंकों का संबंध है, कोई भी शिक्षक वरिष्ठ या कनिष्ठ नहीं है। क्योंकि सभी बराबर हैं, इसलिए यह भी सत्ता के बंटवारे का एक क्षैतिज रूप है। अब हम सत्ता के बंटवारे के क्षैतिज रूप को समझेंगे जो किसी भी लोकतांत्रिक सरकार में किया जाता है। इसके लिए सबसे अच्छा उदाहरण है विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्तियों का पृथक्करण करना।
आप जूनियर कक्षाओं में पहले ही पढ़ाई कर चुके हैं कि विधायिका का काम कानून बनाना है, कार्यपालिका का काम कानूनों पर अमल करना है और न्यायपालिका का काम विवादों को सुलझाना है। इस तरीके से काम को तीनों अंगों के बीच बांटा जाता है और इसे आसान तरीके से अंत में तेज़ी से किया जाता है। इस प्रकार की शक्ति बांटने की व्यवस्था में एक ही स्तर पर रखे गए सरकार के विभिन्न अंगों ने विभिन्न शक्तियों का प्रयोग किया है। शक्ति का ऐसा विभाजन यह सुनिश्चित करता है कि कोई भी अंग असीमित शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता है, जिससे एक दूसरे पर नियंत्रण हो सके। यह सिद्धांत एक महान फ्रांसीसी विद्वान मॉन्टेस्क्यू द्वारा दिया गया था, जिसके बारे में आपने नौवीं कक्षा में भी पढ़ा है। चलो इसे और अधिक गहराई से समझते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट रिहायशी इलाकों में प्रदूषण उत्सर्जित करने वाली सभी फैक्ट्रियों को बंद करने का आदेश पारित कर दे तो यह आपको क्या बता रहा है? यह आपको स्पष्ट रूप से बता रहा है कि न्यायपालिका किस तरह विधायिका और कार्यपालिका पर नियंत्रण रख रही हैं। विधायिका प्रदूषण को रोकने के लिए कोई उपयुक्त कानून पारित नहीं कर रही है और कार्यपालिका यह देखने में असमर्थ है कि प्रदूषण को रोकने के लिए मौजूदा कानून को लागू किया जा रहा है या नहीं। इसलिए उच्चतम न्यायालय जो सक्रिय और सतर्क है, उसने दोनों अंगों के कामकाज पर नज़र रखकर आवश्यक आदेश पारित किया है। यह नियंत्रण और संतुलन का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। अब हम सत्ता के बंटवारे का एक और रूप समझते हैं, जो कि ऊर्ध्वाधर रूप है, यानी कि vertical form of power sharing. बच्चों, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि एक लाइन है जो खड़ी खींच खींची गई है, यानी कि वर्टिकली ड्रॉ हुई है। सभी बिंदुओं को अलग-अलग पदों पर रखा गया है। इसका मतलब है कि जब यह अवधारणा किसी भी संगठन पर लागू होती है तो एक व्यक्ति जो उच्च पद पर होता है उसके पास उस व्यक्ति की तुलना में अधिक शक्तियाँ होंगी जो निचले स्थान पर है। यह सत्ता के बंटवारे का ऊर्ध्वाधर रूप का एक अच्छा उदाहरण है। बच्चों, अब हम सत्ता के बंटवारे के ऊर्ध्वाधर रूप को एक उदाहरण से समझेंगे जो आपकी स्कूल की स्थिति से ही लिया है। जैसे आपके स्कूल में हेड गर्ल जो है वो शीर्ष स्थान पर है, उसके तहत छात्र परिषद काम करते हैं और विद्यार्थी परिषद के नीचे विभिन्न कक्षाओं के सभी मॉनिटर्स काम कर रहे हैं। तो आप यहाँ स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि स्कूल हेड गर्ल की शक्ति विद्यार्थी परिषद की शक्ति से अधिक है और विद्यार्थी परिषद की शक्ति कक्षा मॉनिटर्स की शक्ति से अधिक है। सत्ता के बंटवारे के इस रूप में मॉनिटर्स विद्यार्थी परिषद से निर्देश प्राप्त कर सकते हैं। इसी तरह विद्यार्थी परिषद स्कूल हेड गर्ल से निर्देश प्राप्त कर सकते हैं। इस उदाहरण में हेड गर्ल छात्र परिषद द्वारा किए गए कार्य की निगरानी कर रही है। छात्र परिषद इस बात पर नज़र रख रही है कि कैसे मॉनिटर्स स्कूल में अनुशासन बना के रख रहे हैं। हम एक और उदाहरण ले सकते हैं जहां स्कूल की प्रिंसिपल ने पैनल बोर्ड सजावट के काम को विभाग के प्रमुख और अन्य स्टाफ सदस्यों के बीच बांट दिया है। इस उदाहरण में प्राचार्य विभागाध्यक्ष के कार्य की निगरानी कर रही हैं और विभागाध्यक्ष अन्य स्टाफ सदस्यों द्वारा किए गए कार्यों पर नज़र रख रही हैं। अब देखते हैं कुछ उदाहरण जहां डेमोक्रेटिक सरकार सत्ता के बंटवारे का ऊर्ध्वाधर रूप करती है। एक प्रमुख उदाहरण यह है कि अदालतों का संगठन किस तरह से किया गया है। उच्चतम न्यायालय सर्वोच्च पद पर है, उच्चतम न्यायालय के नीचे उच्च न्यायालय है और जिला अदालतें निम्नतम स्तर पर हैं। अगर कोई व्यक्ति निचली अदालत के फैसले से संतुष्ट नहीं है तो वह उच्च स्तर पर अदालत में अपील कर सकता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला अंतिम है और कोई भी इसे चुनौती नहीं दे सकता। इसी प्रकार हम एक और उदाहरण ले सकते हैं। हमारे देश में सरकार का संघीय रूप है, यानी हमारे पास तीन स्तरों पर सरकारें हैं। पहली केंद्र सरकार जो पूरे देश के हितों की देखभाल करती है। दूसरी राज्य सरकारें हैं जो किसी विशेष राज्य में रहने वाले लोगों की ज़रूरतों और मांगों का ध्यान रखती हैं। और तीसरी स्थानीय सरकार है जो ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में काम करती है और यह उनकी स्थानीय ज़रूरतों को भी देखती है। इस उदाहरण से यह भी स्पष्ट है कि केंद्र सरकार के अधिकार क्षेत्र का क्षेत्र राज्य सरकार और स्थानीय सरकार की तुलना में अधिक है। इतना ही नहीं, केंद्र सरकार राज्य और स्थानीय सरकारों की तुलना में बड़ा क्षेत्र प्रशासन करती है। बच्चों, अब हम सत्ता के बंटवारे का तीसरा रूप पढ़ेंगे, जो कि सत्ता के बंटवारा विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच में किया जाता है। इस प्रकार की शक्ति का बंटवारा विविधता वाले देशों में बहुत महत्वपूर्ण है। हमने देखा कि यह ज़रूरी नहीं है कि केवल बड़े देशों में विविधता है, यहाँ तक कि बेल्जियम जैसे छोटे देश में विविधता हो सकती है। आप पहले ही इस अध्याय में पढ़ चुके हैं कि बेल्जियम ने सत्ता का बंटवारा किस प्रकार किया कि दो भाषाई समूहों के बीच की समस्याओं का हल करने में वह सक्षम हो गया।
जो कि फ्रांसीसी और डच के बीच में किया गया। बेल्जियम की सामुदायिक सरकार सत्ता के बंटवारे का एक बहुत अच्छा उदाहरण है, जो विभिन्न भाषाई समूहों के बीच किया जाता है। आप अपनी स्क्रीन पर दिए गए तीन उदाहरण देख सकते हैं। पहला उदाहरण बताता है कि फ्रांसीसी और डच मंत्री की संख्या केंद्र और राज्य सरकार दोनों में बराबर होगी। इसलिए इससे यह बहुत स्पष्ट है कि सरकार यह कैसे सुनिश्चित कर रही थी कि दोनों समुदायों को यह महसूस नहीं करना चाहिए कि उनकी अच्छी तरह से देखभाल नहीं की जा रही है। फ्रांसीसी और डच दोनों समुदायों को लगा कि सरकार में उनके प्रतिनिधि हैं जो उनकी ज़रूरतों और आकांक्षाओं का ख्याल रख सकते हैं। दूसरा उदाहरण हमारे अपने देश से लिया गया है कि हमारे देश में विभिन्न भाषाई समूह कैसे संतुष्ट रह सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि हमारे देश में दो राजभाषा हैं, जो कि हिंदी और अंग्रेज़ी है। अंग्रेज़ी एक विदेशी भाषा है, लेकिन तब भी इसे राजभाषा का दर्जा मिला क्योंकि दक्षिण भारतीय राज्यों की यही मांग थी। इतना ही नहीं, और भी कई भाषाएँ हैं, इसलिए सरकार को उन भाषाई समूहों को भी संतुष्ट करना पड़ा। इसके लिए उन्होंने अनुसूचित भाषाओं की अवधारणा पेश की। इसलिए भारत में 21 अनुसूचित भाषाएँ हैं हिंदी के अलावा। आप अगले अध्याय में इसके बारे में पढ़ेंगे। राज्यों की भी अपनी आधिकारिक भाषाएँ हैं हमारे देश में। अब स्क्रीन पर दिए गए तीसरे उदाहरण पर चलते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि भारतीय संविधान धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी देता है। तो इसका क्या मतलब है कि क्योंकि हमारे देश में विभिन्न धर्मों से जुड़े लोग हैं, इसलिए सरकार ने सभी धार्मिक समुदायों को हर प्रकार से समान अधिकार दिए हैं। इस तरह से किसी भी धार्मिक समुदाय को यह नहीं लगता कि किसी धर्म विशेष को कोई विशेष अधिकार दिया जा रहा है। इतना ही नहीं, हर धर्म को अपने आंतरिक मामलों को मैनेज करने की आज़ादी मिलती है। इसके अलावा किसी धर्म पर कोई टैक्स नहीं लगाया जा सकता। अब हम पढ़ेंगे अपने चौथे सत्ता के साझेदारी के रूप के बारे में, यानी कि विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच किस प्रकार सत्ता का बंटवारा होगा। तो चलिए इसको समझते हैं। हम विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच सत्ता के बंटवारे को दो तरह से देख सकते हैं। एक तरीका यह है कि वे सत्ताधारी दल और विपक्षी दल के बीच सत्ता को किस तरह बांटते हैं। सत्ताधारी दल चाहे जो भी हो, विपक्षी दल उस पर नज़र रखता है और इस तरह से सरकार को अपना काम ठीक से करना पड़ता है। सरल शब्दों में कहें तो हम कह सकते हैं कि विपक्षी दल को सरकार की गलत नीतियों का विरोध करने की ताकत मिल रही है। गठबंधन सरकार को बनाते हुए राजनीतिक दल अपनी ताकत साझा करता है। अब गठबंधन सरकार क्या है?
आपने आठवीं कक्षा में भी इसका अध्ययन किया है। जब किसी सत्तारूढ़ दल को स्पष्ट रूप से बहुमत नहीं मिलता है तो जिस पार्टी को सबसे बड़ा बहुमत मिलता है, वह कुछ अन्य दलों की मदद से सरकार बनाती है। इस प्रकार गठबंधन सरकार के सभी दल अपनी शक्ति साझा करते हैं और सबसे बड़ी पार्टी यह सुनिश्चित करती है कि गठबंधन सरकार में प्रत्येक राजनीतिक दल को देश के शासन में भाग लेने की शक्ति मिले। अब हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि विभिन्न दबाव समूहों के बीच शक्ति का बंटवारा कैसे किया जाता है। सर्वप्रथम आपको यह समझना चाहिए कि किसी भी लोकतंत्र में विभिन्न हित समूह हैं, जैसे विभिन्न व्यवसायों या विभिन्न जातियों से संबंधित हित समूह और महिलाओं के लिए भी। हित समूह को हम अंग्रेजी में इंटरेस्ट ग्रुप्स भी कहते हैं। अब क्या होता है, ये हित समूह किसी भी लोकतंत्र में चुपचाप काम करते रहते हैं और जब भी कोई ऐसी नीति आती है जो उनके समुदाय के हित के खिलाफ जा रही हो तो फिर वे सरकार पर अपनी नीति बदलने का दबाव डालते हैं। अब हमें एक उदाहरण के माध्यम से हमारे लोकतंत्र में दबाव समूहों के कार्य को समझना चाहिए। जैसे कि कामगार हित समूह मांग करते हैं, कामगार हित यानी कि वर्कर्स की लेबर यूनियन ये मांग करती है कि कामगारों का वेतन बढ़ना चाहिए। दूसरी ओर उद्योगपति चाहते हैं कि कामगारों के काम के घंटे बढ़ जाएँ। अब दोनों इंटरेस्ट समूह अपनी मांगों को पूरा करने के लिए सरकार पर दबाव डाल रहे हैं। सरकार इस तरह से समाधान निकालने की कोशिश करेगी जिससे दोनों खुश रहें। इसी तरह लोकप्रिय आंदोलनों के बीच सत्ता का बंटवारा किया जाता है। इसके अलावा जैसा कि आप जानते हैं, हमारे देश में लोकतंत्र है और सभी हित समूह अपनी मांगों को पूरा करने के लिए सरकार पर दबाव डालते रहते हैं। इस प्रकार जब भी हमारे देश में आवश्यकता महसूस की गई तो इन दबाव समूहों ने स्वयं को संगठित किया और कुछ उद्देश्यों के साथ आंदोलन शुरू किए। आज़ादी के बाद भी हमारे देश में कई आंदोलन हुए हैं, जैसे आपने चिपको आंदोलन के बारे में सुना होगा जो पेड़ों को बचाने के लिए किया गया था। इसके अलावा आपने नर्मदा बचाओ आंदोलन के बारे में भी सुना होगा। जब उस पर सरदार सरोवर बांध बनाया जाना था तो नर्मदा नदी को बचाने के लिए वह शुरू किया गया था। इसी प्रकार आपने लोकपाल को पारित करने के लिए अन्ना हजारे द्वारा शुरू किए गए आंदोलन के बारे में भी ज़रूर सुना होगा। तो हम ये देखते हैं कि इन सभी लोकप्रिय आंदोलनों में सरकार लोगों को अपनी मांगें व्यक्त करने और उनकी आकांक्षाओं को पूरा करने की शक्ति साझा कर रही है। यह हमें सत्ता के बंटवारे के चार रूपों के अंत तक लाता है, जिस पर हमने इस मॉड्यूल में चर्चा की। अब हमें इस अध्याय के मुख्य बिंदुओं को याद करना चाहिए। हमने सत्ता के बंटवारे के अर्थ पर चर्चा की और सत्ता में हिस्सेदारी क्यों महत्वपूर्ण है, यह भी समझा। सत्ता के बंटवारे के महत्व पर चर्चा करने के लिए हमने इसके नैतिक और विवेकपूर्ण दोनों कारणों को समझा। हमने बेल्जियम और श्रीलंका की केस स्टडी पर भी चर्चा की। बेल्जियम में सत्ता का बंटवारा किया गया और इससे फ्रांसीसी और डच दो भाषाई समूहों के बीच तनाव को कम किया गया। दूसरी ओर श्रीलंका में एक लोकतांत्रिक देश होने के बावजूद तमिलों और सिंगली के बीच सत्ता का बंटवारा नहीं किया। नतीजन श्रीलंका में गृह युद्ध शुरू हो गया। अंत में हमने सत्ता के बंटवारे के विभिन्न रूपों पर चर्चा की, जिसमें सत्ता के बंटवारे का क्षैतिज रूप, ऊर्ध्वाधर रूप, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता का बंटवारा और राजनीतिक दलों, हित समूहों और लोकप्रिय आंदोलनों के बीच सत्ता का बंटवारा के बारे में पढ़ा। तो बच्चों, अब आपका पहला अध्याय सत्ता की साझेदारी यहीं पे समाप्त होता है। मूल्यांकन के लिए स्क्रीन पर दिए गए प्रश्नोत्तर का आप प्रयास कर सकते हैं। धन्यवाद।